बच्चो आज हम रीडिंग पड़ेंगे ठीके बच्चो तो चलिए शुरू करते हैं मौसी का घर आप लोग मौसी के घर जाते होना मज़ा आता है है ना तो चलिए आज हम मौसी के घर का एक कहानी पड़ते हैं सौरव और गौरव मौसी के घर बिजनार गए सौरव और गौरव मौसी के घर बिजनार गए मौसी पकोड़ी और कचोड़ी लाई मौसी पकोड़ी और कचोड़ी लाई मौसा जी उनके लिए खिलावने लाई सभी ने बड़े शोक से कचोड़ी और पकोड़ी खाई सभी ने बड़े शोक से कचोड़ी और पकोड़ी खाई तो बच्चो देखिए मैं इसी में से छोटे छोटे प्रश्न आपसे पूछती हूं ठीक है मौसी का घर कहां था तो मौसी का घर बिजनोर में था है ना मौसी क्या बना के लाई मौसी पकोड़ी और कचोड़ी लाई कौन मौसी के घर गए थे सौरव और गौरव तो बच्चो आप इसी तरसे छोटे छोटे प्यारग्राफ या छोटे छोटे कहानी को पढ़के आप छोटे छोटे प्रश्न के उत्तर आप इजिली दे सकते हैं इस चीज़ का आप अभ्यास कीजिए ठीके बच्चो और जो कहानी पढ़के या पैरग्राफ पढ़के आप उनको समझीए ठीक है पहले आप समझीए ठीक से उसके बाद ही आप प्रश्न का उत्तर इजिली दे सकते हैं तो आपको ये जो अपने जो लिडिंग जो आपने अभी पढ़ा है इनको कॉपी में लिखने की कोई जरूरत नहीं है आप ओरल ही इसका अभ्यास कीजिए ओके थाइंक यू एड़ नाइस दे बाई बाई